हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको त्वचा से दाग धब्बों को, झाइयों को दूर करके त्वचा को गोरा निखरा और बेदाग बनाने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। यह नुस्खा आपकी त्वचा के दाग धब्बों को पूरी तरह से दूर कर देगा। साथ ही अगर आपकी त्वचा पर झाइयां हैं तो ये उसे भी हटाने में काफी मदद करेगा। इसके अलावा आपकी त्वचा के रंग में भी बहुत ज्यादा निखार आएगा। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लें, जिससे मेरे सभी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके चेहरे पर दाग धब्बे और झाइयां हो जाते हैं, साथ ही त्वचा के रंग में भी निखार नहीं होता, त्वचा पर सांवलापन होता है। मेरे इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपके चेहरे के दाग धब्बे, झाइयां और सांवलापन पूरी तरह से दूर हो जाएंगे, त्वचा साफ सुथरी और बेदाग हो जाएगी। इसके लिए आपको लेना होगा बेसन। आपको अपनी आवश्यकता के अनुसार बेसन लेना है। बेसन हमारी त्वचा के दाग धब्बों को मिटाता है, हमारी त्वचा को सॉफ्ट और स्मूथ बनाता है। इसके अलावा बेसन के इस्तेमाल से हमारी त्वचा के मैल और गंदगी आसानी से साफ हो जाते हैं, जिससे हमारी त्वचा साफ सुथरी और निखरी हो जाती है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है। आपको लेना है टमाटर और इसका रस आपको इस्तेमाल करना है। टमाटर विटामिन सी से भरपूर होता है। यह हमारी त्वचा के दाग धब्बों को मिटाने में काफी मदद करता है। साथ ही यह हमारी त्वचा को निखारने में भी बहुत ही ज्यादा असरदार है। आपको इसमें नींबू का रस मिक्स कर लेना है, आधा चम्मच नींबू का रस भी त्वचा को निखारने में काफी मदद करता है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है रोज वाटर यानी कि गुलाब जल। आधा चम्मच आपको इसमें गुलाब जल मिक्स करना है। अब इन सारी चीजों को आप अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसका इस्तेमाल करना है आपको अपनी त्वचा पर। इसे आप अपने चेहरे पर साथ ही अपने गर्दन पर भी इस्तेमाल करें। अच्छी तरह से आपको इसे लगाना है। फिर जब ये ड्राई हो जाए, पूरी तरह से सूख जाए, तो आप इसे नॉर्मल पानी से धो लें। इसका इस्तेमाल हफ्ते में तीन से चार बार करें, आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। आपकी त्वचा गोरी निखरी बेदाग होगी, साथ ही आपकी त्वचा के दाग धब्बे और झाइयां भी पूरी तरह से दूर हो जाएंगे। इसके अलावा इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा पर नेचुरल ग्लो भी आएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।